Hello everyone, welcome back. मैं जोगेंद्र कुमार। इस वीडियो के अंदर मैं आपसे जिक्र कर रहा हूँ Cell Cycle के बारे में। एक्चुअली Cell Cycle को क्लासीफाई किया गया है into two group, that is a first, that is a interphase, the second is the mitotic phase. Okay, फिर Interphase को दोबारा से क्लासीफाई किया गया है into three group, that is G one phase, the S phase and G two phase. हम इनके बारे में आगे और डिटेल करेंगे। फिर सेकंड बात करते हैं mitotic phase. This is also called as a M phase. इसी को ही एम फेज बोला जाता है जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। The M phase is classified into four group, four phase. The four phase या फोर ग्रुप जो है वो आपके पास कौन कौन से हैं? पहला है prophase, second metaphase, third anaphase and fourth is telophase. इन सारे इवेंट के बाद कौन सा फेज आता है? साइटोकाइनेसिस। यानी सिंपल सी बात है, कोई भी सेल जो है वो अपने साइज को पहले इंक्रीज करती है। तो मैं इनके बारे में एक लाइन बोलना चाहता हूँ कि cell division जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए। Okay, the cell division is important process in all living organism. क्यों इंपॉर्टेंट है? ये जो पूरा फेज है कहाँ से कहाँ तक का, ये जो पूरा फेज है यहाँ से ये पूरा जो मैं मार्क कर रहा हूँ यहाँ तक का, इस पूरे फेज को कहा जाता है Interphase. ये पूरा का पूरा फेज क्या है? Interphase है। और यहाँ से शुरू होता है और यहाँ पर खत्म हो रहा है, ये फेज है आपका एम फेज। ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक है, एम फेज यहाँ से यहाँ तक है। फिर शुरू हो गया आपका साइटोकाइनेसिस। तो साइटोकाइनेसिस आपका ये, ये रहा पूरा। ठीक है, अब इसके बारे में हम डिटेल करेंगे एक एक करके कि पहले इन फेजों के नाम के बारे में बात करते हैं कि Interphase कौन सा फेज है, ओके, और Interphase के बारे में बात करेंगे। Interphase के बाद हम बात करेंगे इनके टाइम पीरियड के बारे में कि कौन कौन सा टाइम पीरियड इनके बारे में डिटेल की गई है। तो Cell Cycle के बारे में हम स्टार्ट करते हैं। पहला इनका टाइम पीरियड। आपको पता है कि जो जी वन फेज है, आ, मैं जी, जी जीरो को अभी थोड़ी देर के लिए हटा रहा हूँ, बाद में इसको हम बना लेंगे। एक्चुअली जो जी जीरो फेज है ये जी वन के रिस्पेक्ट में इसके बारे में डिटेल करेंगे। तो जो जी वन फेज है, जी वन फेज का एक और नाम होता है, उस नाम को, इसके बहुत सारे नाम होते हैं, उन नामों के बारे में आप याद रखें। G is stand for gap, G is stand for growth. तो यहां पर दो नामों से इसको बोला गया है। जी का मतलब होता है गैप वन, गैप वन, या इसको बोला जाता है ग्रोथ फेज। ओके, दूसरा नाम हो गया क्या? Growth phase. अब इसी चीज को, इसके और भी दो नाम होते हैं, उन चीजों को समझाने से पहले मैं इसके बारे में इसको बोलूंगा कि पहले आप नेक्स्ट फेज पे ध्यान दें कि नेक्स्ट फेज का जो नाम है वो फेज का नाम है सिंथेटिक फेज, यानी सिंथेसिस फेज। एक्चुअली सिंथेटिक या सिंथेसिस जो फेज है, यानी इस फेज के अंदर इसको सिंथेसिस कहा गया है, तो S is stand for synthesis phase. S का यहाँ पे क्या नाम है? Synthesis phase.
और इस फेज का नाम है गैप टू फेज या growth growth phase, G two phase या ग्रोथ फेज। तो आपने अभी नाम देखा किसका, जी वन फेज का नाम देखा गैप वन या ग्रोथ फेज भी कहते हैं, S is stand for synthetic phase या फिर गैप टू ग्रोथ फेज। ये इसके बेसिकली नाम रखे गए हैं जो आपको याद रखने हैं। बाकी अब इसके और भी नाम हैं, और भी नाम क्या कौन कौन से फेज हैं, किस बेसिस पे रखे गए हैं, हम उनके बारे में इसमें डिटेल करेंगे कि एस का यहाँ पे क्या मतलब है और दूसरे का आ, क्या बोलते हैं गैप वन यानी गैप टू के बारे में यहाँ पे जो सेकंड नेम है उनके बारे में हम इसके डिटेल करेंगे। यहाँ पे गैप वन है उसको ग्रोथ वन फेज भी कह दिया, ग्रोथ फेज भी बोल दिया। इसको ये भी बोला जाता है कि ये माइटोटिक फेज है। माइटोटिक फेज का ये वाला जो एंड है इसको बोला जाता है post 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 mitotic phase यानी एंड वाला, और इसको बोला जाता है, इस वाले लाइन को बोला जाता है प्री माइटोटिक फेज, क्योंकि यहीं से माइटोटिक फेज स्टार्ट हो रहा है इसलिए इसको बोला जाता है प्री माइटोटिक फेज, और यहाँ अगर एंड हो रहा है तो इसको बोला जाता है पोस्ट माइटोटिक फेज। इसलिए इस वाले फेज को बोला जाता है, एक तो ये भी बोला जा सकता है कि इसी के नाम से, ये इससे जस्ट पहले है तो इससे जस्ट पहले इसके, इसलिए जीवन का दूसरा नाम हो सकता है प्री सिंथेटिक फेज या सिंथेसिस फेज। ओके, तो एक नाम इसका ये भी है। दूसरा, ये इस फेज के एंड में स्टार्ट है, यानी यहाँ पर पोस्ट मतलब एंड में बोलते हैं, तो पोस्ट माइटोटिक फेज के अकॉर्डिंग भी ये, इसलिए इसको बोला जाता है पोस्ट माइटोटिक फेज भी इसको कहा जाता है। तो ग्रेप गैप वन का जो नाम है वो आपको याद रखना है। गैप वन के जो जितने भी नाम है, एक और है यहाँ पे इसका नाम the post mitotic post mitotic phase. Okay, तो ये किसके बारे में पढ़ा आपने? पहला चीज आपने यहाँ पे देखा कि गैप वन इस G is stand for gap one, G is stand for growth one phase, और इसको बोला जाता है इससे पहले ये वाला फेज आ रहा है इसलिए इसको बोला गया pre synthetic phase, pre synthesis phase. और इसी फेज को ये एंड में आ रहा है किसके, इस माइटोसिस के एंड के बाद ये वाला फेज स्टार्ट हो रहा है, इसलिए इसको ये भी बोला जाता है कि इसको पोस्ट माइटोटिक फेज ही बोला जाता है, क्योंकि यही माइटोसिस वाला है और माइटोटिक और माइटोसिस एक एक ही वर्ड होता है, इसलिए इसको पोस्ट माइटोटिक फेज भी बोला जाता है। दूसरा एस जो है वो एस सिंथेटिक यानी सिंथेसिस फेज है जो आपने यहाँ पे इसको मेंशन कर रखा है, ठीक है। दूसरा जी टू फेज के बारे में बात करते हैं कि जी टू फेज क्या है। तो जी टू फेज क्या है, इस वाले को मैंने बोला था कि ये प्री माइटोटिक फेज है, यानी माइटोसिस यहीं से स्टार्ट हुआ, इसलिए इसको बोलते हैं प्री माइटोटिक फेज स्टार्ट। तो इसलिए इसका एक और नाम होता है that is pre mitotic mitotic phase. Okay, तो तीन नाम हो गए किसके, गैप टू के, यानी जी टू के नाम हो गए यहाँ पे, आप इसके बारे में इसको ध्यान रखेंगे। फिर माइटोसिस को क्लासीफाई किया गया है इनटू डिफरेंट कैटेगरी। अब ये नाम को हम हटा रहे हैं क्योंकि हमें अभी जस्ट इनका टाइम पीरियड भी देखना है, गैप वन और गैप टू का टाइम पीरियड क्या है। तो अभी किसी और के बारे में ना बात कर, करके हम इनके टाइम पीरियड के बारे में बात कर ले कि इनका टाइम पीरियड क्या है। गैप वन के बारे में बात करते हैं। गैप वन जो फेज है इसका अप्रोक्सीमेट टाइम पीरियड है, ये टाइम पीरियड है अपने सेल को यहाँ पर रखता है सेवन टू ट्वेल्व आवर के लिए। Okay, seven to twelve hour के लिए। जी टू फेज के अंदर जो सेल रहती है वो रहती है थ्री टू सेवन आवर के लिए, और गैप टू के अंदर जो सेल रहती है वो रहती है फोर टू एट आवर के लिए, ठीक है। और बाकी जो ये पूरा माइटोसिस है ये होता है वन आवर के लिए, ये माइटोसिस है। तो आपने एक चीज़ क्या देखी कि पूरे 24 घंटे में से जितने भी इवेंट है, ये पूरा 24 घंटे एक दिन का जो होता है, हमारी सेल का जो डिवाइड करने की बात कर रहे हैं, तो हमारा जीवन फेज है वो सेवन टू ट्वेल्व आवर ले लेता है, एस फेज जो है वो थ्री टू सेवन आवर ले लेता है, जी टू फेज जो है वो फोर टू एट आवर ले लेता है, और माइटोटिक, माइटोसिस जो फेज है वो आपका वन आवर इतना टाइम पीरियड ये इंटेक कर लेते हैं पूरे Cell Cycle में। अब हर फेज का ये, अब एक चीज़ देखें, जी वन फेज, एस फेज और जी टू फेज, इन दोनों को मिला के देखें तो आप देखें कि इस माइटोसिस, माइटोटिक फेज के कंपैरिजन में, इस माइटोसिस फेज के कंपैरिजन में ये Interphase वाला जो टाइम पीरियड है ये क्या है, लॉन्ग है। इसलिए Interphase के बारे में अगर जब बोला जाता है तो वो क्या बोला जाता है, वो हम उसके बारे में जस्ट अभी सीक्वेंसली डिटेल करेंगे एक एक करके बारे में, मतलब एक एक इनके बारे में, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं पहले अपना Interphase के बारे में कि Interphase क्या बोलता है। तो Interphase के बारे में पहली हेडिंग ही आपकी है Interphase. ओके, Interphase, Interphase में आपने अभी क्या देखा कि Interphase को क्लासीफाई किया गया into three group, that is a G one, S and G two. G one is also called as a, G one को कहा जाता है गैप वन भी कहा जाता है, इसको बोला जाता है सिंथेटिक या सिंथेसिस फेज कहा जाता है, इसको बोला जाता है गैप टू फेज। इसी वाले को दोबारा कहा जाता है ग्रोथ, ग्रोथ फेज या ग्रोथ वन, इसको बोला जाता है growth two phase. Okay, now इसका एक और नाम भी होता है, that is called post mitotic, post mitotic phase, जो मैंने आपको लास्ट साइकिल के अंदर बताया था कि क्यों कहा गया। और इसको एक और वर्ड बोला जाता है प्री, क्यों? क्योंकि ये इससे पहले है, जीवन फेज जो है वो एस वन से पहले, इसलिए इसको बोला गया प्री, प्री सिंथेटिक फेज। ओके, उसी टाइप से इसको बोला जाता है पोस्ट, यानी पोस्ट सिंथेटिक फेज और pre, pre mitotic phase. Okay, S is stand for synthetic. इसमें यहाँ पे डीएनए के हम इनके बारे में इंपॉर्टेंट बात करेंगे आगे। दूसरा, Interphase का आपने टोटल टाइम पीरियड जो पढ़ा, यानी इनका जो टाइम पीरियड है वो सब अलग-अलग है, है ना। ये इसके आपने नाम पढ़े जस्ट दोबारा से, और इन्हीं के बारे में मैं इनका टाइम पीरियड फिर से यहाँ पे लिख रहा हूँ कि जैसे जीवन का जो टाइम पीरियड है वो है सेवन से ट्वेल्व आवर, इसका जो टाइम पीरियड है वो है थ्री टू सेवन आवर, और इसका जो टाइम पीरियड है वो फोर टू इतने आवर्स है। तो ये पूरा टाइम पीरियड है, जीवन फेज अपने पूरे साइकिल के अंदर कंप्लीट टाइम पीरियड लेता है सेवन टू ट्वेल्व आवर, ये इतना टाइम पीरियड अपने ले लेता है। दूसरा हम ये बात करा पूरा Interphase, तो Interphase जो होता है, Interphase जो होता है, इसलिए इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट लाइन है, उसको आप लिखें। वो लाइन ये है कि the phase of the cell cycle in which preparation for cell division is takes place. यानी Interphase में होता क्या है, Interphase में सेल को preparation for cell division, cell का डिवाइड करने के लिए तैयारी चल रही होती है कि सेल जी वन फेज से जी टू फेज से या जी, सॉरी एस फेज से या जी टू फेज में सेल प्रिपेयर कर रही होती है, अपना एक ओरिजिनल साइज गेन कर रही होती है। और प्रिपरेशन का मतलब क्या कि सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्मिक अमाउंट है वो इंक्रीज कर रहा होता है। एक छोटी सी जो सेल है वो सेल धीरे धीरे बड़ी होगी और बड़ी होगी और वो अपना एक प्रॉपर साइज गेन कर लेगी। तो उसके अंदर, अब इसके अंदर और इसके अंदर साइटोप्लाज्म के अमाउंट को अगर आप चेक करेंगे तो इसके अंदर लार्ज अमाउंट में साइटोप्लाज्म है और इसके अंदर लेस अमाउंट में साइटोप्लाज्म है, ये चीज़ आप देख रहे हैं। इसलिए हम बोलते हैं preparation for cell division, that's mean cell is start to grow, cell is start to increase there is a cytoplasmic content. तो ये चीज़ यहाँ पे इसने बोला। तो प्रिपरेशन फॉर cell division पहली चीज़। दूसरा, ये जो फेज है कौन सा, Interphase. अब Interphase के बारे में कुछ लाइनें लिख लेता हूं मैं, उसी के बाद आपको फिर जी टू जी वन इनके बारे में हम आगे बात करेंगे। आपने पढ़ा कि interphase is classified into three group, that is G one S and G two phase. उसके बाद अभी हम बात कर रहे हैं Interphase के ही बारे में कि ये जो फेज है सबसे लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन का, टोटल Cell Cycle का लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन है, longest duration of cell cycle. पहला पॉइंट कि फेज Cell Cycle का सबसे लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन वाला Cell Cycle का ये एक फेज है।
इसके अंदर यहाँ पे बोला गया है कि ये जो सेल है स्टार्टिंग में देखो काफ़ी क्या होता है कि Interphase में जब माइक्रोस्कोप के नीचे इसको देखते हैं ना, माइक्रोस्कोप के नीचे अगर कोई सेल को रख के देखते हैं तो जो स्टार्टिंग की जो सेल है उसके अंदर कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं दिखती कि सेल डिवाइड हो रही है, उसका साइटोप्लाज्मिक अमाउंट इंक्रीज हो रहा है। तो इस कंडीशन में इस वाले फेज को यानी Interphase को एक और बोला जाता है जिसको बोला जाता है, एक और वर्ड यूज किया जाता है जिसको बोला जाता है रेस्टिंग फेज। रेस्टिंग फेज क्या होता है वो चीज़ आप समझें कि स्टार्टिंग में जो सिंपल माइक्रोस्कोप होता है, यानी क्या, जब सिंपल माइक्रोस्कोप के नीचे आप किसी भी सेल को व्यू करते हो यानी देखोगे एक सेल को, अगर आप सिंपल माइक्रोस्कोप के अंदर अगर एक स्टार्टिंग की जो सेल को देखोगे तो आप ये देखोगे कि वो सेल के अंदर कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं हो रही कि वो डिवाइड कर रही है या उसके अंदर साइटोप्लाज्म का अमाउंट इंक्रीज हो रहा है, तो ऐसी आप कोई भी एक्टिविटी नहीं देखते। ये कब देख रहे हो? Interphase में। तो Interphase में वो फेज भी आता है जिसमें सेल क्या करती है, रेस्टिंग फेज में चले जाती है। रेस्टिंग फेज वो एक्चुअली फेज जो होता है उसको क्वेसेंट फेज भी बोला जाता है, जिसको जी नॉट फेज भी बोलते हैं। ओके, उसके बारे में हम आगे बात भी करेंगे जिसको बोलते हैं जी वन फेज। ओके, तो ये अभी हमने बात करी। अभी Interphase जो है that will be classified into three group. अब वो थ्री ग्रुप कौन कौन से हैं हम उनके बारे में डिटेल करेंगे एक एक करके। The interphase is classified into three group. तो आप पहले इसके बारे में लिखे हेडिंग में कि आपके पास क्या है, हम जी वन फेज के बारे में बात कर रहे हैं। जी वन फेज के क्या क्या नाम होते हैं, क्या टाइम पीरियड है, वो आपने नोट कर ही लिया है। दूसरा, इस फेज के बारे में सबसे यानी it is the longest duration of interphase. Interphase का भी सबसे लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन वाला फेज होता है ये वाला, ठीक है, लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन का फेज होता है किसका, जी वन फेज का भी। यानी Interphase के अंदर भी तीन फेज होते हैं, उनमें से सबसे ज़्यादा टाइम पीरियड कौन सा फेज ले लेता है, जी वन फेज ले लेता है। इस चीज़ को आपको याद रखनी है। दूसरा, इस फेज के अंदर, इस फेज के अंदर कुछ सेल्स भी क्या होती हैं, सम सेल्स जो होती हैं वो इंटर कर जाती हैं एक, एक ऐसे फेज में जहाँ पे सेल डिवाइड नहीं करती, यानी सेल डिवाइड तो नहीं कर रही, सेल डिवाइड नहीं कर रही, बट वहां पर जो सेल होती है वो क्या होती है, मेटाबॉलिकली, मेटाबॉलिकली एक्टिव होती है। यानी क्या कि जब सेल को जरूरत पड़ी ना कि मुझे जी वन फेज में घुसना है तो मैं एक्टिव हो जाऊंगी, और अभी अगर मुझे जरूरत नहीं है, सेल को डिवाइड करने की जरूरत है नहीं, तो वो रेस्ट करेगी किसके अंदर, जी वन फेज के अंदर। That phase is called, this phase is called G zero phase या जी नॉट फेज, यानी गैप जीरो। तो गैप जीरो वो फेज होता है जिसके अंदर सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव तो होती है बट वहां पर डिवाइड नहीं करती। जैसे जी वन फेज में सेल डिवाइड करती है, अपने सेल साइज को ग्रो करेगी, इंक्रीज करेगी, बट जी वन फेज में अपने सेल साइज को, सॉरी, सेल को डिवाइड नहीं करेगी, और लेकिन सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव रहती है हमेशा, ठीक है। दूसरा, यहाँ पर क्या होता है कि जो भी ये सेल मेटाबॉलिकली मेटाबॉलिकली एक्टिव तो आपने देख लिया, दूसरा जीवन फेज में होता क्या है जो इंपॉर्टेंट है, जो पेपर में पूछा जाता है मैक्सिमम से कि जीवन फेज में होता क्या है। तो आप एक चीज देखें, इसके अंदर जीवन फेज के अंदर आरएनए, प्रोटीन और एटीपी इनका फॉर्मेशन होता है। जीवन यानी गैप वन फेज के अंदर आपको किस किस का फॉर्मेशन होता है? जीवन फेज के अंदर होता है आरएनए, प्रोटीन और एटीपी का सिंथेसिस होता है। आप इस चीज को याद रखें कि इन दिस स्टेज, कौन सा स्टेज? जीवन फेज में, in this stage the synthesis of RNA, protein and ATP is takes place. क्यों होता है इनका सिंथेसिस यहाँ पे? इसलिए होता है कि सेल को सेल को रिक्वायरमेंट होती है कंप्लीट करने के लिए एस फेज के अंदर। क्यों? क्योंकि जीवन फेज के बाद सेल कहाँ एंटर करेगी? एस फेज में एंटर करेगी। और एस फेज में हम आगे पढ़ेंगे कि वहां पर डीएनए का रेप्लिकेशन होता है। अगर डीएनए का रेप्लिकेशन यहाँ होता है तो उसके लिए मुझे प्रोटीन की भी नीड होगी, एनर्जी की भी नीड होगी और आरएनए की भी नीड होगी। यानी तो वो फेज कौन सा है? एस फेज। तो एस फेज में इंटर होने से पहले ही जीवन फेज में तैयारी की जा रही है किसके लिए? डीएनए रेप्लिकेशन की। डीएनए रेप्लिकेशन को प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो एस जीवन फेज में बन जाते हैं और फिर वो इंटर करते हैं एस फेज के अंदर। ओके, अब हम एक चीज़ और बात करते हैं। जब आपने Cell Cycle में पढ़ा, Cell Cycle में आपने ये देखा, ये एक सेल है, इस सेल में ये जीवन फेज है और ये जो फेज है ये एस फेज है। तो जीवन और एस फेज के बीच में ये जो लाइन जिसको मैं बना रहा हूँ, इस लाइन को बोला जाता है चेक पॉइंट। इस लाइन को क्या बोला जाता है? Check point. Check point मतलब क्या कि जो भी सबस्टांस किससे, इस जीवन से कहाँ इंटर करेगा, जी टू फेज में इंटर करेगा, तो उसके लिए ये जो चेक पॉइंट है वो चेक करेगा, यानी चेकिंग करेगा। वो क्या चेकिंग करेगा हम उसके बारे में देखते हैं। पहली चीज़ तो ये, इस चेक पॉइंट का आपको नाम याद रखना है। वो चेक पॉइंट का नाम है, पहला क्वेश्चन ये है कि ये चेक पॉइंट का नाम क्या है। चेक पॉइंट का यहाँ पे नाम होता है, एक मिनट, यहाँ पे जो चेक पॉइंट है उसका नाम होता है S cyclin, S cyclin plus S kinase plus ATPase, यानी क्या, साइक्लिन काइनेज एटीपेज, यानी S cyclin, S cyclin kinase एटीपीएज जो होता है वो एक चेक पॉइंट प्रेजेंट होता है in between the G one और एस फेज के बीच में। इस चीज़ के बारे में आपको याद रखना है। ये चेक पॉइंट होता क्यों है? ये चेक पॉइंट होता है इस चीज़ को चेक करने के लिए कहीं कोई डिफॉल्ट, डिफ़ॉल्ट यानी कोई गलत चीज़ तो जी वन से एस फेज में नहीं भेजी जा रही, इसलिए ये चेक पॉइंट इसलिए होता है, is present for checking the damage DNA, कि जो डीएनए है वो डैमेज डीएनए है या नहीं है, उसको चेक करने के लिए, चेकिंग करने के लिए एक चेक पॉइंट प्रेजेंट होता है। S cyclin, S kinase, ATPase enzyme, यानी चेक पॉइंट प्रेजेंट होता है। तो एक पॉइंट तो ये वाला याद रखना है आपको। दूसरा पॉइंट ये याद रखना है कि किस चीज़ को चेक करने के लिए चेक पॉइंट होता है। तो आप बोलते हैं कि जो डीएनए एस फेज से, जो डीएनए एस फेज से, सॉरी जी वन फेज से एस फेज जो एंटर कर रहा है वो कहीं, आ, वो कहीं डैमेज तो नहीं है, ठीक है। अब हम बात करते हैं जी टू फेज के बारे में। जी टू फेज में क्या होता है? Interphase का जो सेकंड फेज है, ओ सॉरी जी टू नहीं, एस फेज के बारे में बात करते हैं पहले, क्योंकि S phase in between it आता है। एस फेज, एस फेज का जो नाम है और सिंथेसिस फेज है ना, वो सिंथेटिक फेज वो आपने लिख ही लिया है। और दूसरा ये जो फेज है इसका इंपॉर्टेंस क्या है, हम उसके बारे में, इसके बारे में इस, इसमें देखेंगे कि इसके बारे में ये क्या बोलता है। तो पहली चीज़ क्या कि S phase is the most important phase for interphase. सबसे इंपॉर्टेंट फेज ये होता है, यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट फेज अगर आपसे पूछा जाए तो वो कौन सा होता है? एस फेज होता है, पहली चीज़। दूसरा, इस फेज के अंदर इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों कहा गया? क्यों? क्योंकि यहाँ पर डुप्लीकेशन, डुप्लीकेशन ऑफ जो हमारे न्यूक्लियस के अंदर जो डीएनए होता है उसका कहाँ पे होता है, डुप्लीकेशन ऑफ डीएनए कहाँ पे होता है? एस फेज के अंदर होता है। बट अगर मैंने ये पूछा कि जो साइटोप्लाज्म है, अगर मैंने पूछा डुप्लीकेशन ऑफ साइटोप्लाज्म यानी साइटोप्लाज्मिक डीएनए, तो साइटोप्लाज्मिक डीएनए का जो डुप्लीकेशन है वो किसी भी फेज में हो सकता है। वो इसका फेज, ये जो फेज है ये कंटिन्यूअसली रहता है। ये देखो duplication, duplication of nuclear DNA ये ऑलवेज किस फेज के अंदर होगा? एस फेज के अंदर होगा। बट जब आपसे पूछे डुप्लीकेशन ऑफ साइटोप्लाज्मिक डीएनए या फिर साइटोप्लाज्म या फिर ग्रोथ ऑफ साइटोप्लाज्मिक कंटेंट, तो आप ये बोलोगे कि ये थ्रू आउट दी सेल रहता है, कंप्लीट सेल के लाइफ साइकिल में कंटिन्यूअसली चलता रहता है। यानी ये जी वन में भी होगा, एस में भी होगा, जी टू में भी होगा और एम फेज में भी कंटिन्यूसली होता है। तो सेल प्रिपेयर होती है एक्चुअली एम फेज के लिए, बट जी वन एस और जी टू फेज के लिए अपने आप को तैयार कर रही होती है। तो आप इस चीज़ के बारे में इसको याद रखें कि duplication of cyto, cytoplasmic DNA या cytoki-, cytokinesis DNA present in any stage of interphase, आप इस चीज़ के बारे में याद रखें। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि इसके अंदर हुआ क्या, कि इसको इंपॉर्टेंट क्यों कहा गया था ये तो आपको पता चल गया। एक और चीज़ यहाँ पे बोला गया है, ये इंपॉर्टेंट है, आप इस चीज़ को मार्क करो अपनी एनसीईआरटी में लिखें कि हिस्टोन प्रोटीन का, हिस्टोन प्रोटीन की बात की जाए तो सिंपल सी चीज़ है, हिस्टोन प्रोटीन बना क्यों भाई? क्योंकि जब डीएनए होता है तो हिस्टोन ऑक्टामर तो होता ही है ना। जब डीएनए होगा तो डीएनए से क्या डीएनए बनता है जब भी, तो डीएनए हमेशा एक हिस्टोन ऑक्टामर के ऊपर ही तो कॉइल करता है, तो हिस्टोन प्रोटीन भी यहाँ पे प्रेजेंट होगा और उसका फॉर्मेशन होगा। तो आप यहाँ पे लिखें कि हिस्टोन प्रोटीन और दूसरा सेंट्रियोल, इन दोनों का सिंथेसिस होता है। कहाँ होता है? एस फेज के अंदर। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो आप इस चीज़ को आ, लिख लें अपनी कॉपी में। सेकंड बात करते हैं, मतलब थर्ड बात करते हैं यहाँ पे जी टू फेज के, जी टू फेज के बारे में कि जी टू फेज में क्या होता है। जी टू फेज का नाम और जो टाइम पीरियड था वो आपने पहले ही लिख लिया कि इसके और नाम क्या हो सकते हैं और इसका टाइम पीरियड क्या है। ठीक है, ये जो फेज है इस फेज के हमें रिक्वायरमेंट होती है। पहली चीज़ कि इस फेज के अंदर किस किस चीज़ का सिंथेसिस होता है, तो आप ये लिखें कि इसके अंदर सिंथेसिस होता है किस किस चीज़ का, प्रोटीन का, आरएनए का और एटीपीएस का, यानी एटीपी का। क्यों होता है? क्योंकि इन्हीं की जरूरत पड़ती है आगे एम फेज के लिए। क्यों? इस जी टू फेज के बाद जो सेल है वो कहाँ एंटर कर जाएगी? माइटोसिस फेज के अंदर एंटर कर जाएगी। अब माइटोसिस फेज के अंदर अगर एंटर कर रही है तो उसके लिए उस सेल को पहले से कुछ ना कुछ तो बना बनाया मिलना चाहिए ना, तो प्रोटीन मिलेगा, आरएनए मिलना चाहिए, एटीपी मिलना चाहिए, ये सबका सब उसको प्रेजेंट मिलता है ऑलरेडी स्टार्टिंग में। अब इस इस फेज के बारे में, जी टू फेज के बारे में दो तीन लाइनें और लिख लेते हैं। पहली चीज़ क्या कि ये जो फेज है, अब हम बात कर रहे हैं इस सेल के चेक पॉइंट के बारे में। ये एक सेल है, इस सेल के अंदर आपको पता है कि यहाँ पर एक जी वन फेज होगा, एक एस फेज होगा, एक जी टू फेज होगा और यहाँ पे प्रेजेंट होगा एम फेज प्रेजेंट होगा। तो जो ये एम फेज और जी टू फेज है, इनके बीच में एक और चेक पॉइंट प्रेजेंट होता है, द जिसको बोला जाता है सेकेंड चेक पॉइंट। अब सेकंड चेक पॉइंट प्रेजेंट है in between the G G two और एम फेज के लिए। तो जी टू और एम फेज के बीच में जो सेकंड चेक पॉइंट पाया जाता है, ओके, सेकंड चेक पॉइंट कहाँ पाया जा रहा है? इन बिटवीन जी टू और एम फेज के बीच में जो सेकंड चेक पॉइंट है वो लोकेटेड है ये वाला। इस सेकंड चेक पॉइंट का नाम क्या है वो नाम आपको याद रखना है। सेकंड चेक पॉइंट का नाम है G two cyclin plus M kinase plus ATP.
एटीपीएस जिसको आप बोल रहे हो। तो ये तीन जो है यानी साइक G two cyclin kinase ATPase जो होता है इस चेक पॉइंट का नाम होता है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। पहले पॉइंट तो आपने ये पढ़ा कि वो जो सेकंड चेक पॉइंट है उसका नाम क्या है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये जो चेक पॉइंट है ये होता क्यों है, तो आप इस चीज़ के बारे में याद रखना, ये इस चीज़ के लिए होता है कि डीएनए का कहीं डुप्लीकेशन तो नहीं हो गया। द डुप्लीकेशन ऑफ डीएनए कि जब एस फेज से जी टू फेज में गया और जी टू फेज से जब इंटर कर रहा है किसके अंदर, एम फेज के अंदर, तो क्या पता डीएनए का डुप्लीकेशन हो गया हो, डीएनए का अमाउंट डबल हो गया। तो उसी चीज़ को चेक करने के लिए, उसी चीज़ को चेक करने के लिए यहाँ पर एक चेकिंग पॉइंट प्रेजेंट होता है। ये क्या है, चेकिंग करता है किसकी, डुप्लीकेशन ऑफ डीएनए। और यानी डुप्लीकेशन ऑफ डीएनए कब होता है, तो इस चीज़ को आप याद रखें जब म्यूटेशन होता है। कब होता है, म्यूटेशन होगा तब ये प्रोसेस प्रोसीड होती है। तो म्यूटेशन के टाइम पे इस चीज़ को चेक किया जाता है। तो अभी तक हमने बात करी Interphase के जी वन, एस और जी टू फेज के बारे में और Cell Cycle के बारे में। तो दोस्तों ये अभी तक हमारा सीरीज जो है इसके बारे में कि हम बात कर रहे हैं कंटिन्यूसली अपने इलेवंथ के इस चैप्टर के बारे में, हम इसी को ही पूरा करेंगे और आगे इसी के बारे में कंटिन्यूसली डिटेल करेंगे। तो thank you for watching video, और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको शेयर करें, कमेंट करें, अपने डाउट को बताएं कि आपका क्या डाउट है। And thank you for watching video.